Hello everyone, Ritu Khanna good life में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ केले के चिप्स। ये एक बहुत ही हेल्दी स्नैक्स है और आप इसको नवरात्रों के दिनों में बना के खा सकते हैं। तो आइए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल डालकर उसको गर्म करने के लिए रख देते हैं। हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तक तेल गर्म होता है, हम केलों को छीलकर कद्दूकस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हम केलों को एक एक करके छीलकर कद्दूकस करके तलेंगे, क्योंकि हमने इनको बहुत धीमी आंच पर तलना होता है। अगर हम सारे केलों को एक साथ छीलकर रख लेंगे तो केले काले पड़ सकते हैं। तो आप इन्हें एक एक करके छीलकर साथ के साथ कद्दूकस करके तल लें। अब हम इनको कद्दूकस कर रहे हैं। साथ में मैंने नमक का पानी बना के रखा है। आधी कटोरी पानी में आधा चम्मच नमक का डाल के रख लिया है। इसका प्रयोग मैं आपको बाद में बताऊंगी। ये देखिए, केले के जो चिप्स हैं हमने कद्दूकस कर लिए हैं। तेल गरम हो चुका है। हम एक एक करके इन केले के चिप्स को तल लेंगे। हमने बहुत धीमी आंच पर इनको तलना है। ज़्यादा तेज़ आंच पर यह काले पड़ जाएंगे, तो आप इनको आराम से ही तलें। ये जो हमने पानी बनाया था, अगर तेल का टेम्परेचर तेज़ हो जाता है तो आप एक चम्मच पानी डाल दें। ये नमक का पानी है, यह तेल की टेम्परेचर को कम करेगा और केलों को सॉल्टी फ्लेवर देगा। जब तक हमारे चिप्स तैयार हो रहे हैं, हम दूसरे केले को छीलकर कद्दूकस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी स्नैक हैं और जल्दी से बन जाते हैं। आप इन्हें बनाकर रख सकते हैं डब्बे में भरकर। हमने दूसरे केले को भी कद्दूकस कर लिया है। तब तक हम चेक कर लेते हैं कि हमारे चिप्स कितने तैयार हो गए हैं। देखिए, हमारे जो चिप्स हैं वो भी तैयार हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं।
और दूसरे केले के चिप्स डाल देते हैं। हमने इनको धीमी आंच पर ही तलना है। तेल का टेम्परेचर तेज़ होने पर आप उसमें नमक का पानी डाल दें, बस एक चम्मच ही काफ़ी है। तेल का टेम्परेचर थोड़ा सा तेज़ लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच पानी डाल रही हूँ नमकीन। हमारे चिप्स तैयार हो रहे हैं।
फ्रेंड्स, हमारे जो चिप्स हैं एकदम तैयार बने हैं। देखिए कितने कुरकुरे बने हैं।
फ्रेंड्स, आप इसमें किसी भी तरह का मसाला, चाट मसाला डाल के अपने स्वाद के अनुसार इसको फ्लेवर दे सकते हैं। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी होगी ऐसी आशा करती हूँ। Happy Navratri, thank you.